काव पाध्या, सुना है पाने दी फिर दर्म संसत के अधर चुलिये गए अरे जिन संत महंतों को काम ना धाम वही उनको आगे किये हुए हैं और अमारी उमें डंडा दिये हुए है अब साधु संतों के मुँ कौन लगे अब पाने पंडों को जीने नहीं देंगे एक तरह वारक्षन बामनों को मार रहा है दूसरी तरह धर्मनात पड़वा अरे ऐसा द्धर्म को जितना खत्रा विदेशियों से नहीं है उतना सुदेशी बामनों से है वह देखिए कैसा कर उससे चला आ रहा है हरार महादेवारा अरा महादेवारा महादेव So pay attention to this Assi Ghaad, the famous Ghaad, you know Lord Rama, the great Rama, the son of Dashrata, brother of Lakshmana and Bharata, husband of Sita who killed Ravana, his life story book written by Tulsi Dasa, this Ghaad has finished his career here, he wrote a book of big Ramacharitmanas, So this is Aghaad, holy Ganga, people come here, they take bath, remove sin from their body, so make sin, take bath in his holy water. You can see this Pandas, the great Pandas, Sanyasi, Sadhus under there, what we say here, what you enjoy here, you enjoy nowhere, now see there, how wonderful India. पुए करेंगे रर्माट है और शार रचाइन फिर्चिरू座ार माधारा अर्यार्टा मैं छार्टा रजहियोंगे हैं तुम छोड़ भी तो देते हो, मुफ्त में कौन सा काम होता है इस देश में, अरे करेप्शन तो हमारा नेशनल कैरेक्टर बन गया है, और तुम यहां बैठे बैठे क्या उखाड ले हो, चलो पपू की दुकान पर, जाए पिलाओ, हम न जाएंगे पपू की दुकान पर, अर कहीं लोकतंत्र है, तो है पपू की दुकान पर, इस देश में दो ही संसद है, एक दिल्ली में और दूसरी पपू की दुकान में, आना है तो आओ, और नहीं आना है तो हमारे L से, जाओ तुम बच्चन की दुकान पर. तो सहर के बाहार जाओ, गंगा के उस पार जहां कोई न सुने, अगर हुआ, तो गोली चल जाएगी, लाशे बिज जाएगी. पूरा दरसम पुड़वा, सुन लो हमारी बात, और जाके कैदो अपने संस्क्रत की अरक्षकों से, कि जो भाशा में गाली, गंदगी और नजाने क्या-क्या देखते हैं, असी के लोग नचूतिया कहते हैं. और तुम लोग उल्टी गंगा बाहरे हो, हां? अरे हरल महादेव के साथ, भोसड़ी के का नारा तो, काशी का सारवजनी कभी वाद हो भईया, हां? आप लोगों के लिए दोनों में कोई फर्क है के नहीं? है ना? पहला जरा जोर लगा कर बोलना पड़ता है, दूसरा अच्छा है में चाय अपने आप बले से पूद पड़ता है. और भोसड़ी के जिसे तुम गाली समझते हो, वो अस्ती की राश्रभाशा है. और एक बात बताओ, बिना गाली के यहाँ प्यार और राशिरवाद का लेंदेन होता है, क्या? और सुन लो, राश किशोर, जिसने अपनी मा का दूद पिया हो, वो हमारे सामने आवे, और रोक के दिखा दे हो लेगा कभी समेलन. यह गया सिंग, प्राचार, खरिशंद्र कालेज, अपनी जान दे देगा, लेकिन काशी के परंपरे को तूपने नहीं देगा. आजैस, अरे दर्मनास पढ़े के अधग्स बनने की खुछी में चलो सबको चाहाए पिलाओ, यह को नहीं? को नहीं दुकान का मालिक? सालो, देना लैसेंस के भांग पिचते हो. लैसेंस? लैसेंस का रहाए लैसेंस दिखा यह क्या है? चलिए! चलिए!!! बाहने कर लिए बाठ हो गया राश्री चिंटन चली बाहने कर लिए हम दुगान को फिल करनी है कर दिया बनाव सालो को जी सर अधुगान को फिल करो पूटो अधू को अपनी जगह शली हिलेगा शर्मा जी कि सिर्देख रहो है मेरा खलवाट को पर एक भाल नहीं है तुम्हारे डंडे का वार इसके उपर भरपूर पड़ेगा मार सको तो मार लो मगर भोसडी के शर्मा तुम ताशी की परंपर और संस्कति को बदलना चाहते हो तुम्हारी हैसियती क्या है जो तुम हजारों हजार साल से चली आरी खाशी की संस्कति और परंपरा को बदल सको तुम्हारे जैसे पता नहीं कितने दरोगा-दरोगी आये और गये मगर काशी की संस्कत्व परंपरा कायम है और कायम रहेगी अंग्रेजी कंपोड पर बैठ कर जाड़ा करने वाले शर्मा तुम क्या जानो कि फांग का संबंद दिविनिप्टान से है टिविनिप्टान का संबंद तन और मन से है तन और मन का संबंद मानवस्तित्यु से है और मानवस्तित्यु का संबंद असी से है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई दरोगा कि तुम महाकाल के भोग को नशाथ हो आखे लोग धार्मी को माप ठालाए निकल लो चला आखे आखे अव सब ठीक भाईनी हाँ राम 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 कैसी उस अवित्रा भाईनी आव राम दे कहां दूसान लियो रहती है सुबह सुबह काम छुड़के तुमारी सेवा करें हम है जाओ जाके कपड़े पहना अभी तक एसे खड़े हो चलो जाओ जाके छट पे खेलो जाओ चलो छट पे खेलते हैं और कहो राम दे का कहें सभी तुरा भाईनी तुम तो देखी रही हो महगाई कितनी बढ़ गई है खाने वाले पांच मूँ और कमाने वाला एक कमपटीशन भी कितना बढ़ गया है मलाहों को आजकल मिलता ही क्या है घाट घाट पर सेर कराने का ठीक ठाक पैसा मांगो तो कहते हैं लूट रहे हैं तीर्थी यात्रियों को पर विदेशी यात्री तो दिल खोल कर दे रहे हैं महले के मलाग खटिक और कर क्या रहें लूट ही तो रहे हैं विदेशियों को कोठरियां किराय पर दे दे कर तुम भी एक किरायदा रख लो रामड़े जैसे रामधन मला ने एक अंग्रेजन को रखा अरे इन अंग्रेज औरतन को तुम नहीं जानती बहना बड़ी वो होती हैं तो आदमी रख लो हैं बहना तुम भेना तुम भेना कम पाल अगी चाची भी तरह हैं बिल्कुल नहीं कोई पोड़ोड नहीं किजाना हमें निकला यहां से थांक्यू वेलकमिंग्यू बड़ एंट्री लेटर लेड़ी इस बिजी इन डेली पुजा कम आ विल शो यू मंग्की गॉद टेंपल यहां जब तेको कर्में कुसने के बाहने ढूंता रहता है तो एसे गूदा है जिसे का जाए गाम को पाणे जी सूरत चड़ाया है पर अभी तक जजमान नहीं आया चकाचक उपाद्या जी देने वाला उपर वाला जजमान क्या देगा भूजडी के देने वाला तुमारे सामने खड़ाया पाणे बंबं भोले नात को तो छोड़ दो कोई और रूप बना और कमाओ बहुत च तुम भी उसी का दियावा खाते हो और मैं भी कोई है यहाँ जो भोले नात का रूप ना हो चलो अब शीशा दो अब चंदन भी देदो देख नहीं रहे हो गर्मी से चंदन पिखल रहा है तो अपना सेंगार पटार साथ में लेकर चला करो मुफत में थोड़ा ही मिलता है चंदन दिन रात शिवलिंग पर चंदन लगाते रहते हो और हम साक्षात मांग रहे हैं तो दुनियादारी सिखाते हो किसी जंडू ने हमारा सामान नचुरा लिया होता तो हम तुमारे घाट पर दिखते भी नहीं नाशो तुमारा अच्छो भाही सुब बड़ा गोला लेली हो का कि जलो भागो यह से मैं काशी गादिवासी और तू काशी का प्रवासी कैता है भागो यह से एक दीन जब अगुष्यदू वहना तर पता चलेगा एक्स्क्जूज मी एक्स्क्यूज मी वेल्कम तू काशी नमस्ते फूतों इस लौड शीवा यह प्लीज वेट, फोटो विद लॉड शिवा 100 रूपीज, विद होली गंगा वॉटर 200 रूपीज, कुम एगुरू, हमारा यहां कुछ नहीं रहा है, वो बिल्लु, बंबीजा के बच्चन के बाल काट रहा है, और हम यहां ठेले वाले किरानिय और पंडे परोहतों के, पर वो भी वार को, जब असी चौराय के दूसरे हर केटिंग सलून बंध होते हैं, हाँ गुरू, हम यह अपने साल लगा लीजे, अबे तुम से कितनी बार कहें कि अपना बुरिया विस्तर बांदो, जाकर घाट पर वैठो, देशियों से मेल जोल बढ़ाओ, उनकी जरूतों को समझो तब है न कुछ होगा, अब घाट पर दाढ़ी मोज बनवाने वाले की कमी है क्या, वो तो है गुरू, अरे तुम यहाँ बैठे हो, हम तुमें पप्पु के दुकान पर डूंड रहे थे गुरू, चलो एक-एक चाय लड़ जाए, हाँ, चलो-चलो कन्नी, हाम एक खोट्री उठाना चाहते हैं, पर कोई ठीक सा किराधा मिले तो, स्वदेशी या विदेशी, स्वदेशी, बच्चा के चन्ना हो, तो बेटर है, ठीक है, जोसते हैं, बागी कमिशन डबल ले, अब फैलो मत, असी पर एक तुम ही नहीं हो, देखो, आपने हो, इसलिए कहरें, सिंगल देंगे, पुलिया, कन्नी गुरु के भरो से हम घाट पर आकर बाइच तो गए, पर अब तुम ही सा रहा हो, तुम हमारा ध्यान रखो, हम तुम्हारा ध्यान रखेंगे, बाकी सब हम सिखा देंगे, हलो, शचुज मी सार, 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 म'ाँ, आपल राइड, जाराइड, मसाँ सर, अन्य सबिया सर, बस्वंदा आयम मस्या मदाम, अँ, म'ाँ, म'ाँ, आप्या आप्या अशी श्मीरेगा? आँ, य य य य य य य विज प्लीज, य य य यहां शंकराचारे को भी चुनोती दे देता हैं साले जी भीया चौबे जी लसुन प्याज मास मचली तो नहीं खाते हैं जी खाना तो दूर हम तो छूते भी नहीं याद रखिए इस मौले में मलेच्छों के लिए कोई जगा नहीं है दूबे चौबे उपादिया तिवारी बहा निखलो और देखो धर्म के मामले में तुम चुपी रो जी जाओ भीदर जाओ क्या बात है पांडे जी क्या बात है बुलाओ मौले के सभी ब्रामनों को और पूछो कि जिस मौले में कोई ब्रामन लसून प्याज नहीं कहता वहां हटी कहां से आई बहिया पांडे कोरा मचा रहा है कितनी बार तुम से कहा कि हड्या दूर भेक कर आया कर पर तुमों की सुनते ही नहीं हो किसका किराइदार है बलाओ सभी किराइदारों को ऐसे विदेर्मी को बहार निकालो पाई रगी कहा है अड्डी ओए लोंडे रंग बंचेमा तुम चौबे के किराइदार हो ना हाँ पांडे जी याद हो ना नहीं ठाकूर है तब तो खूब मास मचली खाते होगे मास मचली खाने वाले को हम कोट्री कैसे दे देंगे पांडे जी तो फिर ये हड्डी कहां से आई ये मुर्गे की है या चूहे की ये चूहे की लग रही है तुमको आप मुर्गा खाते हैं क्या देखा कैसी बात कर रही है लोंडा हम खाते नहीं तो जानते भी नहीं क्या इस सूखी लकड़ी के दर एकदम चूहा है इस चील गिद बास कोवे न जाने कहा कहा से लाते हैं खाकर यहां गिराते हैं कई बार हमने ऐसे एडिया यहां वहां देखी हैं पंडे जी चील कववे को उड़ाने के लिए महले के किसी आदमी को पठा दिया जा तो सारा जंदोटी कतम हो जाए बहुत बाधिक बलवाय मचा रहे हो अब यहां चील कववे को उड़ाने के लिए कौन बैठा रहेगा जो चील कववे को इस महले में हम खुछ नहीं ना दे तो चलो फुटो यहां से जरूरी था लड़ना अब तुम मत शुरू हो जाओ क्यों ना शुरू हो लड़े आप और गली महले की पड़ाइनों के ताने सुने हम अरे शंकराचार हैं क्या आप खुद चैन से जीओ और दूसरों को चैन से जीने दो खाने दो अगर कोई मास मत ची खाता है तो महले की ठाकर नहीं खाते क्या पांडे की घर पे है कोई गुमशुदा है जी लड़की है जी भाग गई है एक लड़के के साथ क्या नाम है लड़की का जी गंगा दस दिनों के भीतर लड़की वापस आ जाएगी रोज संकर मोचन का दर्शन करें जी दक्षिना कितने पांडे जी जैसी जजमान की शक्ति लो जजमान दे गया है सिर्फ क्या रह मूँ खोलके मांग नहीं सकते थे क्या क्या होता है आज के जमाने में 11 रुपे में भू सिडी का दक्षिना दे गया है कि दान रिश्वत दे गया है क्या सावित्री सावित्री बहुत लोग पाप करवाता है हाँ मैं लोभी पापी मूरक और नजाने क्या क्या हूं आप से तो कुछ कहना ही बेकार है वृनito है वानारस इस सडी आफ योगा थ्बवगा City of Science, of Living and Art, of Lovin канале योग चार्या थ्बवाचार प्रतिोट्री का छार hes 3-1 मौनि बाबा स्थिट्री बाबा 2 मुन मिनिट बाबा स्लेट बाबा थ्बां मेनी ताइब सभॉप आप इंडिया को बहुत लाइक करती है, आज का इंडिया क्या है जाना चाहिए ले में सब्सक्राइब अवदो कुदारत की गतिनारे अवदो कुदारत की गतिनारे आतनु विश्मत बहुँ सडीके सिधे सिदे कुछ नहीं लिख सकते थि इंडिया से इंडिया कुमा इंडिया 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 काम सुक प्रषमा Windows इंडिया सब्सक्राइब सुस्ट्ण इंडिया A datma vishimrit 1-10 साल के बादाम का इंडिया काई सुगा बाबा में तुबंडी इंडिया बाजार, मार्केट फ्री मार्केट, अपन मार्केट, वाट मार्केट मुफ्त बाजार, खुला बाजार, कैसा बाजार बाबा? नारंगी, सेव, पेर और अरंज अपल बेरीज सेल फोन, लाप्टोप, प्यूटर्स सोचेगा कम बोलेगा जादा, India India will think less, speak more India cut off from its roots, will speak more, and think less, with orange, apples and berries एक बात कहें पंचांक पत्री के सहारे कब तक जीवन कटेगा? अमारे पिता पर लोक सिधारते समय, यही पत्रा पोथी और घाट की छत्री हमें थमागे थे अब हम करें तो क्या करें? पात्षाला के बाद विद्यारतियों को संस्कृत पढ़ाईए कहां है संस्कृत पढ़ने वाले? जिनका कोई भविश्य नहीं आगे नातना पीछे पगगा ऐसे चारचे दीन हिन ब्राह्मन बालकों को गेर गेर कर हम संस्कृत पढ़ा रहे हैं मारवाड़ियों के दान और दया पर चल रही है हमारी पार्ट-टाइम पार्शाला असी पर कितने विदेशी संस्कृत पढ़ने आ रहे हैं? कौन संस्कृत पढ़ रहा है? सब सारे चारच गांजा और बनारस में रुखने का बहाना ढून रहे हैं असी युनिवसिडी है क्या? और कौन संस्कृत पढ़ा रहा है? सब पैसे कमा रहे हैं सब कोठ्रियों को किराय पर उठाने का चपकर है यह तो हम हला किये हुआ हैं इसलिए ब्राह्मनों का महला बजा हुआ है वरना असी के हर घर में पांडे गुरू होते और अंग्रेश चेला चली तो सड़ने दीजे बच्चों को पालिका की पाथशाला में किसने कहा तुमसे कि पालिका की पाथशाला में प्रतिभा नहीं होती बड़े-बड़े विद्वान और नेता पालिका की पाथशाला में पढ़े हैं आपसे तो कुछ कहने ही बेकार है अरे कहे के है है और कहे की खटखट साथ तो जाना नहीं कुछ जरह बाहर देखो मरे जा रहे हैं 2400 गंटे सारा कुछ उटाए जा रहे हैं फिर भी चहरे पर खुशी नहीं ये नहीं है तो वो नहीं है इसे साड़ी तो उसे फ्रॉप, इसे फीज तो उसे टिफन, इसे टॉनिक तो उसे दवा, कुछ करो तब भी, ना करो तब भी ये दुनिया चल रही है और चलती रहेगी शोभावा मरत्यस्य यदंतकेटत सर्वे इंद्रियानाम जर्यन्ति तेजह नचिकेता न यम से कहा हे यम राज, ये भोग कल रहेंगे या नहीं, इसका भरोसा नहीं भोग, मन्यश्य को कमजोर करते हैं, इसलिए ये घोड़े, ये नाच, ये गान, तुम अपने पास ही रहने दो कहां मर रहे थे? आज भी लेट गुर्देव, एक जगा तेरह की पूरी खाने गय थे देखो, एक बाज जान लो, रोज रोज ना मुंडन होगा, ना चटावर, ना तीज, ना तेरही इसलिए अपने पर भरोसा रखो, थोड़े संस्कृत पर लिखलोगे, तो आत्मज्यान पास सकोगे वरना एक पाव आटा, दो आलू, सवा पांच रुपे के सीधे के लिए जजमान को ढूंटे रहना ना साले रोज रोज ग्रै नक्षत्र खराब होँगे, ना रोज रोज जजमान आएंगे नची केता से ही कुछ सीख लो, यमराज, घोडा, हाथी, सोना, सुन्दर-सुन्दर स्त्रियां दे रहा है, पर वो कहता है कि मुझे ज्यान दो, कहता है, ना वितेन तर अपनियों मनुष्य हो, मनुष्य के धन की प्यास कभी नहीं भुछती, और एक तुम हो, कि तेरही के भोज और दक्षना के लिए मरे जा रहे हो जो, इस यह वर्स पिक्निक तु बनाराच? नो, अच्छली, सेकंड ओ, फाइडिंग पीस यहर, मोक्षा नो, अच्छली, फाइडिंग प्लेस यहर अमेरिकन देवी घाट पर रहना चाती है तो यह कौन मुश्किल काम है, गुरू? बहुत सड़ी के, इतना आसान होता तो आहमीं नहीं कर ली होते तरह पता करो कोई बावन ठाकुर गुमियार अपनी कोठी उठाना चाता है के अब विशन में तुम्हारा भी इस्ता रहेगा अर्सी भदैनी में कोई ऐसी गली है क्या? जहां कुडा, कुट्पे और किरायदार नहीं पंचांग और किरायदार ही तो पंडों का सहारा है पर जब तक चूतर नहीं लाओगे यहां बैठे बैठे कैसे पता करोगे? किरायदारों की कौन कमी है यहां? मारे मारे भेवने गली-गली और किराय बस इतना कि समझो मुफ्त में और महिना हुआ नहीं कि किच-किच शुरू बिजली कभी लो तो किच-किच पानी न मिले तो किच-किच खाली करने को कहो तो किच-किच और ऐसे में अगर किरायदार होस्यार हुआ तो गई को ठरिया हाग से फिर लड़ते रहे ये सारी जिन्द की मुकदमा पर हम स्वदेशी नहीं विदेशी किरायदार के लिए पूछ रहे हैं विदेशी पर पूरी बावन है बनारस पर काम कर रही है उठानी है तो बताएं पागल भयों क्या हम किसी विधर्मी को कोठरी कैसे देदें कोठरी तो है फिर कोई धरना देके बैठ जाएगा कोई गले में पत्थर बांगे गंगा जी में डूबने की धमकी देगा हाँ तो आप पांडे जी से आशवराद ले लिजिए मांगने अप भोले ना आप क्या के नहीं देते पांडे जी आशवराद नहीं देंगे क्या अरे वो बड़ अब देखिए क्योंकि असी की हर गली सीधे घाट पर और घाट पर हर मकान की खिड़की सीधी गंगा की ओर खुलती है घर से भार कदम रखो तो गंगा खिड़की से जांको तो गंगा यहीं विदेशियों के आपकी पुतली है और आप उन्हें ये सुख इसली देंगे क्य खटीक और दूसरी जातियां तो उन्हें अपने घरों में रख रही हैं रखें उनकी मर्जी उपाधियाई जी आप भी जानते हैं जब से ये विदेशी यहां आए हैं घाटों पर क्या हो रहा है और आप चाहते हैं कि जो घाटों पर होटलों में लौजों में हो रहा है व आपके चुला चुकी मगूसेंगे, आपके बेटे-बेटियों से मेल जोल बढ़ाएंगे, आख मतका करेंगे, उन्हें घाट पर घुमाएंगे, ना जाने कहा कहा की सेर करवाएंगे, आपको छूतिया बनाएंगे, तब आप क्या करेंगे? तीन महने में हिंदी और छे महने में संस्कृत, तब तो हिंदी और संस्कृत को अंतरे राष्टे भाशाओना चाहिए था, लोग कहते हैं के असी पर हम बलवा मचाए रहते हैं, भोसडी के धर्म भरश करो तुम और चुप रहे हम, खबरदार जो किसी अंग्रेज इनको किरायतार रखाओ, पालागे पांडे जी, बाबा भोले नाथ से अपने भक्तों का दुख देखा नहीं जा रहा है, देखे कैसे बिदेशी जज्मान बेज रहे हैं, चका चक, काम की बात करो, एक जज्मान शरण चाहती है, पिछली बार कितने दिन जेल की हवा काट क कराये थे, जेल, वो तो पुलिस हमें गलत फैमी में उठा लेगी थी, चरस कांजे के साथ कौन पकड़ा गया था, एक अबला अंग्रेजिन थी महराज, जो जो चरस गाजा हम अपने हाथ में न लेते, तो एक अबला थी थी जेल चली जाती, सो हम लोग ने हाथ बढ़ा द जो किसी अंग्रेज को असी की रहा भी दिखाई, तो टांगे तुर्वा दूँगा, असी में रहना है की नहीं, भाग एंसे मना कर दिया था आमने हरामी को, पर नववा का साहस तो देखिये, वन संकरैस साला साबून भी नहीं लगाता सा सोरा, पानी लगाकर दाड़ी बनाता है खुद ही, ना खुद कमाएगा और ना कमाने देगा अब बन कर अपना पांडे पुरान, अब जो कुछ करना हम ही करना है पाला की गुरू, क्या बात है पांडे जी आज, अब आशिरवात नहीं दे रहे हैं क्यों, मलाओ खटिकों के साथ विश्व कल्यान का धंदा बंद कर दिया है क्या अब हमारी भी मजबूरी समझे पांडे जी, अब अमेरिकन देवी असी पर नहीं रहेगी तो बनारस को क्या समझेगी और एक बात कान खोल कर सुन्दो करने, कंगा हमारे लिए रिवर नहीं, बैया है हम घाट को पिक्निक स्पॉर्ट और कंगा को स्विंग पूल नहीं होने देंगी अमेरिकन देवी को बनारस में जहां रहना है रहे असी के किसी ब्राह्मन घर में, वो नहीं रहने पाएंगी पालागी का कन्नी, क्या पीचर आ रहे थे कहेंगे बस उधायव, कुटुम कम लेकिन किसी विदेशी को अपने गली महले में पैर धरने नहीं देंगे अब भला सूचिए, अथिती दुनिया के कोने कोने से यहां आ रहे हॉलेंड से, फ्रांस से, जर्मनी, जपान से किसी को तबला सीखना है, किसी को पखावस सीखना है, किसी को सितार सीखना है, तो किसी को धुरूपल कोई संस्क्रिट सीखना चाता है, कोई हिंदी सीखना चाता है, अब ये सभी आएंगे, तो कहीं न कहीं रहेंगे न आएं, अब इनकी मदद के लिए आगे न आएं, तो लूट लें सब सालिपंडे, मला, रिक्षा वाले, गाइड, हुटल वाले सभी, और जब हम मदद करत हैं, तो ये चूतिये, हमें कहते हैं कि हम विश्व कल्यान का थंदा करें, प्राणी प्राणी में भेद करेंगे, लेकिन कहेंगे कि प्राणीयों में सदभावना हो, कन्य गुरो, आपने मुलुक मुलुक के अंग्रेज अंग्रेजिन का नाम लिया, पर ये अमेरिका और इ अंग्रेज अंग्रेजिन घाट पर गंजी कुर्टा लूंगी में यहां वहां घूम रहे हैं खुटाथ पर चाय पी रहे हैं वे कौन हैं मनी और मशीन से उकताए वे भागेवे लोग जो बेकारी भत्ते के एक हजार डॉलर के मनी ओडर का इंतजार करते हैं वे मनी और मशीन से भागे हुए लोग ने देखिए तुमने असी घाट पर घूमने वाले अंग्रेजिनों की उमर तीस बैटिस इंडियन कल्चर इंडियन म्यूजिक इंडियन डांस इंडियन देवी देवता तंत्र मंत्र साधना योग सब इनके शौक भी हैं और मजबूरी असी पर रहने वालों के लिए शौ डॉलर कम नहीं होते महिने के जैसे चाहे रह लो जहाँ चाहो खा लो जहाँ चाहो सो जाओ हजार डॉलर का मतलब यहां पर अमील पर उनके अ में क्या इतने में संस्मान के साथ जीना मुम्किन है वहां लेकिन यहां उनके सेवा हो रही है सम्मान हो रहा है सिर्फ इसलिए कि वे आपको पैसा दे रहे हैं डॉलर दे रहे हैं असी पर रहने वाले अंग्रेज अपने घर, समाज, देश का उसी तरह कच्छडा है जिस तरह हमारे समाज में घरीब ए गया गुरू जान ले लो, जहान ले लो, धरम ले लो, इमान ले लो, दुकान ले लो, मकान ले लो, पर चाटो मत हमने तो पहले ही कहा था जहां हर घर में शिल जी का मंदिर है वहां अंग्रेज को कौन गुषने देगा पर आप चाह रहेते कि बावनों कही कल्याड़ों अवे तुम्हारी कोठरी है क्या कूड़ा और विदेशियों के आने से मलाई कौन काट रहा है तुम लोग हम तो चार है कि किसी एक अंग्रेश को बाबन ठाकुर के घर में भुसा दे तो फिर रास्ता असान अरे कन्नी गुरू की बात रख लो यार दे दो एक कोठरी देंगे पर रेट हर दिन का लगेगा या बेंग गेस्ट मंजूर है तो एक कोठरी खाली कर देंगे सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग मैसे जाओ विदास है रख देरें अटाइश टॉलेट अलो अलो इस नाइस थाट्वी या लोगिल लो कोमिशन तो ठीक है पैतरीन को स्टुजन्ट वीजा कसे मिलेगा वाव हम पर जोड़ दो गुरू हिंदी के एक प्रोफेसर की हम दाड़ी बनाते हैं तीन दिन में एक बार उसी को हम चांपते हैं नहीं तो फर्जी शादी करवा देंगे किसी विरोजगार बनार्शी से राष्ट भाषा के विकास में बहुत योगदान दे रहे हो निजभाषा के उन्नती अहे सब उन्नती को मूल हम तो यहीं सीखें गुरू देव जब अंग्रेजन राष्ट भाषा को नहीं जानेगी तो भारत को कैसे जानेगी अब यहीं होना है अंग्रेज हिंदी पढ़े पर उसे हिंदी ही पढ़ने देना दूसरा कुछ ना पढ़ा देना कैसी है तुमारी पेंगे स्राम देव का बताई बहिनी वो भोसडी की मजा ले रही और हम सजा भुगत रहें नौकरानी बना के रख दिया हमें कभी लाओ कभी उलाओ कभी खिलाओ कभी उपिलाओ जैसे यह घर नहीं होतल है होतल और लगी रहती हैं नहां के पीछे-पीछे चब देखो उसको उस पे गुदा रहता है अरे तो अपने पती से कहो अरे दोनों एक साथ हट्टर मूत दोनों साथ्त हैं तीनों सांसा चरस गांजा करते हैं हैं राम्दे तुम्हारे वो लंगोट के बैङु पक्क्के हैना ata झाना अब लंगब खुडर के पक्का होने से का होता है जब कोई खुड़े अपना लहंगा उठाए जहां तहां गुमती भी कई बार देखा आमने उलेंगा उठाए लेती रहती है और कहती है यहां बहुत गर्मी है कहां बनारस में आरे दोनों तामों के बीच में और कहां संबल के रहना बहना अंग्रेजिन बड़ी वह होती है थोर देंगे बाद है बाद है बाद है अब बाद है जए थागा इख रची अवहा है आर आरे आरे है यहा है बहुत देखा आरे हैं बहुत आरे रहने अजजयúa कर दो कर दो! हैthis मैं, हएड़ अचेए फ्थ लैसर ! सिरष ऑाँ परे इसरींद, परेज zijn जढलत वागा जड hé Professor ऑरे इसरीं भरे इसरीं प्रकाटिन, जढलत जेसे अजबस्तित , जजए भंग एंचेए gatuneeon concrete. जाषğ। तुम लोग गाओ गली-गली से इंटा भेज़कर आयो धा में मंदिर बनवाओ बाव्या विराट इटा का बना हुआ एक भी भावे मंदिर दिखा दो क्यों पाड़े जी मंदिर शद्धा से बनता है गया संग जी वो तो हम देखी रहे हैं पहले राम को पूश्ता कौन था सिंगल और अड़वानी के सिवाद कितिने मंदिर हैं यहां राम जान की के राम नुमी के लावा और कहां है राम देश रसातल में जाता है चला जाए मगर आप अयोध्या जाएंगे मंदिर वही बनाएंगे तो कहां जाएं मंदिर कहां बनाएं रोहम या इटली अरे छोड़िये देश कभी आपके एजंडे पर थाई नहीं आपका एजंडा है राष्टिय स्वाभिमान और गोशन रक्षन चुनावी मुद्दा ढून रहे हैं आप लोग तो वकील सहाब फिर आप ही बताईए कि मंदिर जन्म स्थान पर नहीं बनेगा तो कहां बनेगा कोई प्रमान पत्र है आपके पास के रामलेला वहीं जन्म लिये थी जहां मंदी बनाने चाहते आप क्यों रादे शयां कौन देगा प्रमान पत्र आप एतेहास को कट घरे में खड़ा कर सकेंगे आप चिरवास्तल जी आप तो वकील हैं सच्चे सफाई मांगने की आदत है आपको कितनी बार सच को कट घरे में खड़ा करेंगे आप तो जो आप कहें उसे ही सच मान ले क्यों पड़े जी नहीं पर जो आप कहें उसे हम मान ले अरे अदालत की भी कहा मानने वाले हैं आप लोग आस्था का फैसला अदालत कैसे करेगी भाई देखिए देखिए ये है इनका चरित्र राश्ट्रिय चरित्र देश का कबाड़ा हो जाए, लेकिन ये लोग नहीं मानेगे अरे श्री राम, घर में कलहना हो, इसके लिए अज्ध्या छोड़ दिये टे लेकिन ये जन्मस्तान नहीं छोड़ेंगे अरे कैसे छोड़ दें, प्रभू स्री राम ही तो कहे है जनमी जनम भूमिश्च स्वर्गा दपी गरिया सी समझे वकी साहब जनम भूमी स्वर्ग से भी मान जये श्रीरा जये लादिया बहना शिला पूजन का पिसाद लोगी नका तु भीतर है क्या क्या हो रहाए बे योग सिखा रहे थे अंग्रेजन को कामसुत्र सिखाते हो वो सडीके अब हम सिखाएंगे तुम्हें कामसुत्र जगु को पता चला तुम हमें मार देगा अंग्रेजन भी जीने नहीं देगी उन्हें पता चलने देंगे तब न और जो हमारी ना मानी तो हम तुम्हें जीने देंगे लिया मुझी भुझी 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 ग्राम्मनों पे बुरा ग्रह आया है भाई काशिरमुआ तो पीछे पड़ाई हुआ है मुलाईमा और ललुआ भी घास नहीं डाल रहे हैं और जब भोशडी का विपिया हर जगह से लत्याया और दुर्दुराय जा रहा था तो इसी असी भदैनी ने उसका तिलक किया था और कहा राजरशी राजा नहीं फकीर है देश की तक्बीर है और जब ससुरा तिल्ली पहुँच गया तो हमारे ही उसमें डंडा कर दिया पियेम मंडल आयों में फस गया और स्रीम बाबरी मस्जिद में और डियेम इन दोनों की विवस्ता में देश भोशडी के जहां का तहां है अरे देश जहां का तहां कहां है वकी साहब देश अब वामपनती पार्टियों के और देख रहा है देखिए वे क्या करते हैं वह जा करेंगे ? अरे कमनिस्ट पार्टी हों और डोम में को फर्क है क्या ? जैसे डोम मसान पर लकडी वगएरा जुटा कर मुर्दे का इंतरार करता है उसी तरह यह कमनिस्ट पार्टी वाले यह भी टक टकी लगा के बैठे रहते हैं कि कब सरकार गीरे और कब ये मलाई काटे हैं वकिल साब रजवा की नईया तो डूब गई पर जो श्री चंदेशेकर पियम बन गए तो बाटी चोखा राष्ट्री भोजल खोखो राष्ट्री खेल शुरहताल राष्ट्री कारियल है और भोसोडी पियम आपिस होगा ये का हो रहा है पाणे जी शहर बनारा सब हर हर महादेव की जगे जैश्री राम से गुझ रहा है शहर बनारा से क्यों पूरा देश जैश्री राम की पकार से गुझ रहा है और गुझ ना भी चाहिए आप भी अयोध्या चलने की तैयारी कर लें रादे शाम कार सेवकों को अयोध्या भेजने की विवस्ता में जुटे हैं लगता है राम का अयोध्या में रहना राम के भाग के में लिखा ही नहीं है क्या मतलब है तुमारा अब पहले घरवाले राम को अयोध्या से बाहर किये थे अब उनकी प्रजा उन्हें बाहर करने की तैयारी कर रही है तुम निया राम चरित्र लिख रहे हो क्या प्रजा कब राम को बाहर बेजी अरे एक वाशेर मैन के कहे राम जी सीता मैया को आयोध्या के बाहर भेज दिये थे तो क्या राम खुद्धाय आयोध्या में रह गये थे मंदिर मस्जिद की लड़ाई राम को फिर से बनवास देगी अरे और तो और जिनके उर्दय में केवल शिराम बसते थे ऐसे तुलसिदास को ये राम भक्ति अयोध्या के बाहर किये थे अरे पाना जी आप तो इतिहास जानते हैं ना अब ये बो देख दे रहे हो बो सुड़ी के ना जाना है मत जाओ फान बल्चपरी कर रहा है पर राम कहां रहते हैं उन्हें कहां रहना चाहिए वो हमें न सिखाओ सुनिया माहराज बोल बच्चा यहां क्या उखाड रहे हो अध्या जी क्यों नहीं चले जाते देखो अगर रास्ते में पकड़े गए तो बढ़िया बढ़िया पोड़ी कचोड़ी मिठाई बहुन भोग मिलेगा और अगर कहीं राजेशाम की थरकार आ गई तो जैसे स्व गली घुम रहे हो विश्वास ना हो तो पूछो रादेशाम से क्यों रादेशाम क्या तुम भी हम पर सो कार सेवगों का एक चत्था लिए अयोध्या जा रहे हैं दस-12 लोगों के लिए पूरी सबजी बनाते ना यहां दान दक्षिन सीधा आठा चावल पे जी रहे हैं औ और आप भंदारा खोल रहे हैं अरे क्यों जाना है यह उध्या गर बैड़ी है नाम का नाम दीजे बनाएं जिसे मंदिर बनाना है पगल मही हो क्या जब देश के कोने-कोने से लोग कार सेवा के लिए जा रहे हैं तो हम घर कैसे बैठे रहे हैं हो सकता है गरिफतारी भी द जरूर जाएंगे कार सेवा का इतना ही शौक है तो घर घर जाईए बढ़ियां से राम कथा कईए घर घर में राम बिठाईए कौन रोकता है आंदोलन तो तब होगा ना हम तुमसे बहस नहीं करना चाहते और एक बात कान खोल कर सुन लो हमारी ये हमारे लिए आस्था का प्र बच्छा बच्छा राम का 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 आज लशा बढ़ रहा है। भांग से ज़्यादा धर्मनीर पेख्षता का नशा है। जल्दी नहीं उत्रेगा। सादर से प्रसाद से रधरियों पूली कारी हरशो ही भरियों। सुन से सत्य असीस हमारी पूजी ही मन कामना तुम्हारे। नारद बच्चन सदा सुची साचा सोबर मिले ही जाही मनु राचा। मन जाहीं राचे मन नहीं से वर सहचे सुनू मेरे सादर करुना निधान से जान से रधरियों से रहु जान तुम्हारे। मन जाहीं से रहु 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 जाहीं से रह होना क्या थी सर्यू खूल से लाल हो उठी पर मस्जित पर भगवाल लहराया चारों ओ लाठ यार गोलियां चल रही थी पांडे जी सीना तानकर आगे बढ़ रहे थे पर भोस्री वाले ने पैर पर गोली मार दी तो हो साले का निशाना ठीक नहीं दगा अरे यार हद है अरे निशाना ठीक कैसे लगता अभी तास्ती की छाची पर इनका मूं जलना बागी है कोली लगी है पैर में ये नहीं के पहले घर जाईए घर में कोई रहा देखता होगा पप्पू की दुकान पे पहले जाएंगे माला जरूर पहनेंगे अब बस भी करो हम तो सिधा घर आ रहे थे उनलोगों ने हमें वहां रोक लिया अब हम अरे कौन नहीं चाहता कि गली महले में क्रांतिकारी हो लेकिन सब पड़ासी के घर में चाहते हैं अपने घर में नहीं सोचिए गोली कहीं और लग देई होती तो सस्राब चैन से जीने ना दे गई है पांडे जी भीतर आजाएं लो सभीतरा बहनी अरे सभीतरा बहनी तुमने सुना कि नहीं क्या और वो भोशडी के बह गई कौन अरे वो कतरी बड़ी चालबाज निकली खुद भागी तो भागी साथ में उन्हान नेकरमों को भी ले बड़ा हो उसकाच तुमारे जगवा को नहीं ले भागी हां लेकिन भा अच्छा बड़ा हिसाब किताब रखती थी तुमने एक रम का का वैं तुम भी रखती थी अरे वो तो अकबार में छपा है हारामी को हमरी पेंगेस पर डाका डालना था अब तुम क्यों मातम कर रहा हो भोसडी के हैं तुमारा कौन मर गया अब एक धूनोंगे चार मिल जाए हुजार दिन में ढून देंगे तुम्हें पेंगेस पर तुम उसे बना रसना दिखाने लगना बस पर ये वोनों भोसडी के गय का गंगा जल हाथ में लीजिए इज्वार ओम केश्वाय नमहा महराज वो मिनरल वाटर से काम नहीं चलेगा का मिनरल वाटर चाहिए तो कहीं और जाओ भोसडी के गंगा में हमारा विश्वास अब भी अटल है पाने जी ये बताइए ये देश कब तक राम भरोसे चलता रहेगा जब तक राम के भरोसे है तब तक ही ठीक चलेगा इसको दो पहले अच्छा और ऐसा करो आदा किलो टेमैटो भी दे दो हाँ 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 तो आटार बीस रुपिया आज आपको क्या दूसा इत्री बैन आधा गिलो लाकी और कुछ बस आजका किस पार्टी में हो आपकी बारी अडल भिहारी औरे पर मंदिर मस्जद मुद्दे पर तुम तो रादे शाम के कानशाब आ गयते डाक्टर शाब देश संकट की घड़ी में हो तो इससे उसमें या उससे इसमें आजा सकनी की गुंजाइश होनी चाहिए यह गुंजाइश ही तो लोक्तंद की तापत है चलिए यह एक चाय लड़ जाए चलिए हसलो हसलो बाकी पांच साल तो रो नहीं है तुम्हाई सरकाल बन गई तो यह तो हो नहीं है तुम लोग पहले ठूखते हो और फिर चाटते हो और समझते हो के देश है चूपिया कल तक बोलते थे काशी और मत्रा हमारे एजंडे में नहीं है आज कहते हैं कि आयोध्या में राम मंदर बनाएंगे कल को कहेंगे के कोड करचेरी किसी चीज़ को नहीं बांते हो साथ कोई दीरी मात है तुमारा सलाम मिया सलाम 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 सब खेरियत तो है हाँ जी बैठो और सुनाओ क्या हाल चाल है हाल तो आप देखी रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं है कि ग्रहक याने बंद हो गए हूँ क्यूं ग्रहक क्यूं बंद हो जाएंगे अरी इस महले का उको ठीकाना है राम जन्ब भूमी और शीरा पूजन का तमाशा तो देखा ये तुमने कैसी बात क करने सहाब आप 50 साल से 80 पर हमारी दुकान है आज तक ना कभी चूरी हुई ना लूट पाट गाली तक नहीं दी किसी ने हम जूट बोलते हैं जब भी दंगा होता है तुम्हाई दुकान बंद हो जाती हमने खुद देखा है वो अलग बात है वो मोहले की कारण से नहीं किस इस बार पूरा चुनाओ ही सेकुलर पर हो रहा है सेकुलर यानी मुसलिम वोट ना सेकुलर यानी मुसलमानों के हित पर हिसाईयों के हित पर हिंदू साम प्रताइक ता कि दुरूप मुसलिम वोट वेंग के अलावा सेकुलर का कोई अर्थ है और पिछले 50 साल से आप जो य के हिंदू कार्ट भेडाए हुए हैं उसका क्या अर्थ है बुरा मत मानिएगा साहब मेरी सारी जिंदगी इसी मोहले में पीती है इसी मोहले के बच्चों के साथ में खेला बड़ा हुआ यहां सभी लोग जानते भी है मुझे रोजी रूटी भी उनी से चलती है पूरा अश्वास ने करेंगा बस तक्लीब इसी से उती है अच्छा मिया चलता हूं खुदा आख़ज चलो मिया सुनरे वरादेशाम पड़वा यह यह है च्छे दिसंबर की देन जो मुसल्मान नहीं थे या जिने अपने मुसल्मान होने का एहसास तक नहीं था वे भी मुसल्मान हो गए रातो रात मामुली से मामुली तुटही मस्जिद में भी लाउच्पिकर लग गया जिस मस्जिद में कभी नमाज नहीं पढ़ी गई उससे भी भोर और रात में अजान सुराई पढ़ने लग जो नमाज में नियमित नहीं थे वे भी नियमित हो गए इस पूरे इला बिना किसी भेदभाव के आते जाते थे, तीस त्योहान साफ साथ मनाते थे, एक ही खटिया मशिया पर बैठते थे, कभी फलक नहीं बालों पड़ता था तो दोनों के बीच, लेकिन चीजे बदल गई राधेशाम पड़वा, उस घटना के बाद चीजे बदल गई, है कोई ज हम प्रदाइकता ही सुनाई पड़ती है, तो हम क्या करें, हर हर महादेव, जगवा मल्ला को ही देखो, गोबर थी उसकी कोटरी, उधर ताकते हुए भी घिन आती थी, और अब देखो कितने साफ सुत्रे, और बच्चे, महलने में हैं किसी बावन के ऐसे बच्चे, तरह तर के बढ़ियां डिजैन वाले पैंडशेट पहनते हैं, पहले रात दिन गली में लड़ाई, जगडा और चिल्लपों मचाये रहते थे, अब तो पड़ते लिखते भी दिखाई देते हैं, कलकुटिया लिए जोड़ खटा रहे हैं, रंगीन टीवी देख रहे हैं, और उनकी क्या करें, किसी अंग्रेज अंग्रेजन को रख लें क्या, अरे घर में रखने को कौन कह रहा है जी, अंग्रेजों को संस्कृत ना पढ़ाना हो तो मत पढ़ाई, कथा तो कह सकते हैं, कीर्तन करिये, परवचन करिये, सत्य नरायन की कथा बांचिये, भागवत पढ़िये, दो पैसे कमाने का कोई रास्ता तो ढूणिए सावित्री नवितेन तरपनियों मनुष्य हो मनुष्य के धन की प्यास कभी नहीं बुछती तेल बनाने वाले बिजली बेचने वाले अब सबसी बेच रहे हैं पानी बेच रहे हैं पर उनकी प्यास नहीं बुझ रही, पुरी दुनिया के दौलत भी मिल जाए तब भी आदमी कहता है, और थोड़ी दिनों में, साफ अब अभी डिब्बों में बंद करके बेचेंगे भोसुरी वाले, बेटी का बया बिना पैसे के हो जाएगा, कभी सोचा इस बारे में? पालाद पाता कीव! खंड हर बच गए हैं, पर तेवर देखिए, सो करोड की आबादी में, पांच जटकुली सीपियाई वाले, पर दिखाएंगे ऐसे, कि जैसे ये ना हो तो देश ही न चले! चिंता ना कीजिए थोड़ी दिर में आ जाएंगे, ज्यादा दिनों तक विबक्ष की राजडीती नहीं कर पाएंगे! केनी, माई माने! नेक्स्ट आम उन पूर्ट, फेवी, खेएंगे! केसे हो कानी? भोसरी के नंकातू! अरे सबी तुरा बहिनी! सबी तुरा बहिनी! अरे कहा हो, हम यहाँ है, अरे छत पर क्या चोचला ला रही हो, गाजब हो गया बहिनी, सुनोगी तो हैरान रह जाओगी, अरे ऐसा क्या हो गया, उँ अंगरेजल लाउट आई है, कौन, कतरीन, और कौन, कतरीन, हाँ, साथ में उन वुआ भी है, उँ चूतिया बाबा हो ग है, आगे पीछे चेला चाटी, बता रहा था कि अस्री में पुराना वाला खाड़ा खरीद लिया है, वहाँ योगा आश्रम बनेगा, और उससरी बनारस पर दूसरे किताब लिख रही है, अच्छा है, अभी देसी ही इतियास लिखेंगे, भारत का और बनारस का, आज तुम्हारा ध्यान कहीं और है बहना, तुमने आमें गौर से देखा तक नहीं, कैसा है, अभी अभी बनवाया है, मैपा, हमें कंप्यूटर क्लास की फीस पननी है, बेटे क्यों सीखना है कंप्यूटर, कैस के पहले कंप्यूटर के बिना देश नहीं चलता था क्या, कहां से इतना पैसा लाएं, चार फल खरीद देगी तो हैसी इतनी है हमारी, मंधिर जाते हैं, तो पंडे पुजारी चड़ावे से निकाल कर दो चार फल हमारे हाथ में रख देते हैं, वही हम तुम्हें देकर खुश हो जाते हैं, जो पढ़ रही हो, वही बस है हमारे लिए, तबीद तो ठीक है ना आपकी? हमारी तबीद कोई क्या हुआ? हम पपु की दुकान तक टेहल कर आ रहे हैं, तुम खाना खाले रहे हैं। आईए आईए पांडे जी, इससे पहले कि असी घाट अमेरिका के मियामी का आसामी हो जाए, और घाट के विदेशी और चौरा है के सौदेशी, इस देशी महले की खाट खड़ी कर दें, आईए और देखिए, किस कदर घंडव गदर मचा रहे हैं, ये दड़बे के गदर है, आ गया गुरू। कल की देखो, तो क्या था सी? उस था क्या? क्यों पाणे जी? पर जैसे ही प्राचीन पंडों ने काशी को धर्म और मोक्ष की नगरी घोशित किया, वैसे ही देश भर के राजाओं, सामन्तों, व्यापारियों ने घाटों के किनारे किनारे अपने महल और मंदिर बनवाने शुब कर दिये हैं, अब जब मंदिर बन गए, तो उनके बगल में कूठलिया भी बनवाई गई, ताकि ये पंडे पुरोहित इन मंदिरों में दिया पालती भी कर सकें, और पुझा बाढ़ भी करते रहें, और ये पंडे पुरोहित अपने जजमानों के कल्यान के लिए धरम करम करते रहें, अपने बच्चों को जोतिश, कर्मकान्ठ, संस्क्रेट सिखाते पढाते रहें, न जमीन जायदात की चिंता, न राशन पानी की च तक न कपड़े लख दे कि इसमें एक बात और जोड़ ये गया गुरू इनी पन्नों के पूजा पाट के भरोसे वो अपनी रिया पर त्याचार जुल्म भी करता रहा कि जो पाप करो जितना पाप करो इन सब के प्राश्चत का विदान हमारे पूरुद के पास है चाहे कोई बात करो ये कमिनिस्ट भोस्री के अपनी फिलोस्फी पेलने से बाज नहीं आते हैं खेर आजादी के पहले सब कुछ चका चक था हालत बिगड़ी जमीदारी खतम होने के बाद अरे जो अपना नहीं सभाल पा रहे थे वो पंडे पुरहितों को क्या सभालते हैं सो जज्मा पानी की कमाई बंद और इधर पनी बंद है कोई आंदनी नहीं जिन्दगी भर कभी ना खुद कुछ किया और ना अपने बाल बच्चों को कुछ कर ड़े अवे क्या हुआ पाने जी हम कुछ घलत कहेगा क्या पानी पीएंगे? नहीं क्या जी पा रहे हैं? एक मेहने बाद हमारी नौकरी नहीं रहेगी क्यों? पाडशाला को अब ऐसे अध्यापक की ज़रूरत है जो संस्क्रित के साथ अंग्रेजी भी पढ़ा सकता हूँ हमें कहती है क्या है कि हम सेवा संग की धरमशाला सबालना चाहें तो हमें कुछ तनख्वा मिल सकती है साथ री क्या अब हम इसी लाइक रह गए हैं कि तीज धियात्रियों की तहरी कंबर और कंबरों का ध्यान रखें हमारे पिता ने हमें अंग्रेजी नहीं बढ़ाई भारत की आत्मा संस्कृत साहत्य में है संस्कृत देववानी है यही सुनते पढ़े हुए हैं हम और जीवन भर अंग्रेजी को करयाते रहे हमारे पच्चों को भी हमने अंग्रेजी से दूर रखा और आज आप इतना हताश क्यों हो रहे हैं पनारस में सेक्रो संस्कृत की बढ़ चाले हैं और विदेशी भी तो संस्कृत पढ़ रहे हैं सावित्री हम अपने पच्चों को अंग्रेजी पढ़ाएंगे हम अपने पच्चों को संस्कृत भी पढ़ाएंगे और अंग्रेजी भी बार बाबा की एक चेली बता रही थी कि बाबा ने योग के बलसे अमेरिका में अपने लिंग पर आठ किलो का अस्ट धातू का गलोब उठा कर दिखा दिया और मन से नीचे बालू में फेक दिया चेली में कोई और गलोब देखा होगा अरे कुछ भी कहो पर निख्वा ने तुम कमाल कर दिया इन रो जो भी अस्टी पर उतरता है सीधे बार बर बाबा का पुछता है अरे पूरा देशी नोटेंगी देखने में बिजी है भाई हर हर महादेव हर हर महादेव कैसे हो पाद्ध्या जी हम तो अस्टी पर ही रह गए तुम तो अमरीका पहुँच गए ने को आ साहसे वसते लक्षमी साहस नहीं करोगे तो लक्षमी कहां से आएगी उपाद्ध्या जी देखिए मैं पूरे विश्व को आर्य बना रहा हूं क्रिणवन्तो विश्वम आर्यम सही कह रहे हो निकवा अब तो यह सारा संसार ही हमारा कुटुम्ब है रुप्या पैसा सब संबंध जोड़ देता है पांडे जी दिखाई नहीं दे रहे अरे गए होंगे किसी जजमान की यहां यह कहीं देश राष्ट धर्म पर विचार पेल रहे होंगे और क्या अब वेदान्त और साहित कौन पढ़ता है पांडे जी बैल गाड़ी की युकी भाचा होकर रहे गई है संस्कुम्ब किसी तरह कर्मकान की बदोलत जिन्दा है वन्ना कबके मर गई होती है अभी तो पुराने आचार पढ़ा रहे है वो नहीं रहेंगे तो बताओगा करूंगा आप कहीं से कुछ सहायता मेल चाके क्यूं चेहिए नेया डिजाइन वाला शोत पुराना है तो पुरा है क्या चरेत्रा आध्मी को बनाता है कपड़े नहीं मामा पांड़ा तुम्हारी कंप्यूटर क्लास का क्या हुआ बात में पढ़ लेंगे ट्यूशन करके पैसे जमा कर लेंगे अभी हम जिन्दा है कुछ करेंगे जी बाबा आओ इधर आओ अब बड़ी हो गई हो छोड़ी थी ना तो दौर कर हमारे सीने से आ लगती थी कपसे सीने नहीं लगिया तो पंडी जी मरना चाह रहे है क्या किसे मिलना है पंडी जी घर पे हैं सब आएंगे यौल वेट ओन घाट आल आल जॉइन यू सून आएए जूते यहां उतार दीजे हैरे तो नेकवा तो ने जी नेकवा आया है जाओ भीतर जी है जी जी है जीह जी जीह है जीह जीह हाई लगी पंडी जी dł दिर्ने चदरिया, दिर्ने चदरिया अरे नकातू, आबैठ कैसे आना हुआ? घाट पर गया था सबसे मिलने आप नहीं दिखाई दिये तो सोचा घर पे ही आज तब यह ठीक नहीं है आमारे आप बिल्कुल नबदले पांडे जी पर तुम तो बिल्कुल बदल के हो यह खरताल बरताल बचा कर तुम क्या बेच रहे हो? जैसे आक्टर तेल और साबुन क्रिकेटर, कपड़ा, लत्ता, मोटर, मोबाइल नेता देश और भुका इमान बेचता है यसी मैं विदेश्यों को योग बेचता हूँ कबसे ये योग सीख्या हरामी? कैथरीन जब इंडियन फिलोसफी सीख रही थी तब हम अंग्रेजों की भाषा उनकी जरूरते, उनके सपने और उनकी फिलोसफी सीख रहे थे हम कमपड़ जरूर थे पर हमने गलियों, चौराहों और घाटों पर उस तरह और कैंचियां चलाई थी अंग्रेजों के साथ चरस गांजे का दम लगाया था ये बात समझते हमें देर नहीं लगी कि दुनिया दुनिया एक बड़ा बाजार है पहले समाज में एक बाजार होता था अब बाजार में एक समाज सांस ले रहा है और कैथरीन इस बाजार को खूब समझती थी कैथरीन के साथ हमरी शिकेश चले गए वहीं थोड़ा योगासंसी का और हो गए योगाचार है अमेरिका पहुंचे तो एक बारबर हो गया बारबर बाबा सुखी हो पांडे जी आज हम सभल हैं क्योंकि आज हम सुख देने वाले सादन खरीद सकते हैं बच्वन मैं पढ़ा था सर्वे गुणाह कांचनम आश्रियंते सारे गुण पैसे से खरीदे जा सकते हैं जो धन्वान है वो गुर्वान है जो निर्धन है वो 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 समाज का कचरा है यहां ग्यान की उपासना करने वाला भूका मरता है और पाखंड की पूजा होती है देखे मैं योग बीचता हूँ और कैथरीन दुनिया को भारत क्या है समझाती है हम पर डोस में टीवी देखने जाए भावुजी जाओ चल्दी आजाना कंणी बता रहा था कि आपने बनारस और सारनात पर किताबें लिखी है जी अब कैथी भावी बनारस पर दूसरी किताब लिख रही है उसमें एक चाप्टर असी पर आपसे भला अच्छा असी को कौन जानता है पर बनारस के बारे में आप क्या जानती है सहोर्डर जी, आक्रे है मेरे पास, रांडो, सांडो और सान्यसियों के, जिन के लिए बनरस कभी प्रसिदित था, पिछले कुछ शलों में ही, कितना अंथार आया है, उनके संक्या में, बुरा ना माने, तो में कहना चहूंगी की, वारनासी इस डाइंग, तो, क्या चाहती हैं आप, मठ और आश्रम, रानों से भरे रहें, सांड, साक और गलियों में, जहां कहां गोबर करते रहें, जो धूर दाड़ी दाड़ा बढ़ाए हुए लोगों को चूटिया बना रहे हैं, उनको सन्यासिर समझते रहें, आसे आसे डॉक्टर हल्ला नहीं, नाराज क्यों हो रहे हो, वो कह रही है कि बनारस मर रहा है, और आप, सिरी हिला रहे हैं, किसी बनारस के लिए साथ समंदर पार से दौर लगा रहे हैं, ये होश्री क्या अंग्रेज, अरे यार, कुछ टो लिहाज करो, महिला है, अरे महिला है तो क्या कापार में बैट तक मूदे की? समझाओ इनको, मैं जानती हूं, गालिया पाना और गालिया देना, जालिल होना और जालिल खार्ना, असी की संस्कृती है, नमस्ते. नमस्ते दो धाई हजार विदेशी हैं गलियों में उसमें सबसे कम अमरीकी हैं गलियों में और सबसे कम कुछ आपको पता भी है कि गलियों में क्या हो रहा है धन्धा डॉलर का धन्धा आपको मालूम है कितने मकान खरीदे गए इस महले में लोकल अग्यों के नमों से फ़र्जी ही हम समझते हैं गलो्बलाइजेशन वो जब तक चाहें आए जाएं यहां पर रहे हमारी हैसिती क्या है डॉक्टर साहाब पर वे कहां हमारी कोद में आकर बैठ रहे हैं हमहीं भाग रहे उनके पीछे भाग नहीं रहे हैं उनकी गोदी में बैठने के लिए तरप रहे हैं दुनों बार यही कहेंगे कि असी जरजर हो रहा है कि धैरा है कि मर रहा है कि इसे हमें दे देंगे हम इसे नया कर देंगे एकदम चमाचम आज असी कलप नारस परसो दिल्ली नरसो पूरे देश को अपनी गोद में बठा लेंगे यह तो बाद में पता चलेगा कि हम किसकी गोद में बैठे हैं चसुदा मईया की या पूतना की काशी हीले पटना हीले काशी हीले पटना हीले कलकता ही लिला तोहरी लचके जब कमरिया सारी दुनिया ही लिला तोहरी लचके जब कमरिया कन्य अरे बाल अगी पान्य जी खुश रहा पान खाएंगे नहीं बाती है कन्य जी कहिए किरायधा डूंगे कि अगया है अगया है अगया है अगया है पाने जी और कोई हराम यापके दरवाजे पर बोर्ड लगा गया है वह हम लगाए है हम आप लगाए है अरे दुनिया ग्लोबल विलेज हो रही है और हम अशी को ही दुनिया समझ रहे हैं अब अगर हम परमपरा आगे नहीं बढाएंगे तो यूनिवर्सिटी तो बढ़ा ही रही है हम गलत कह रहे हैं तो पताईए अचारे जी आचारे जी पालगी चाची कहा कहा से छातायार नही नही रंडिय tra sicak te चुपके से किसको यहां से नही तो किस तरिन मुवे जोंस तेंगे रहा चारे निसं वाइफ झाली मेंस्टे बामची वाग यहां से बू सडिकी यहां का रेट तो तुम्हें पता हो का कनी? जी गुरू, आ तो गुरू है, ये सोदब पका समझो, हाँ? क्यों आए थी वो अंग्रेजन उस लफंगल उच्चा के साथ? संस्क्रित पढ़ना चाहती है और रहेगी कहाँ? इसी घर में? यहाँ? ठूप कर चाटते शरम नहीं आते आपको कल तक आप ही घूम घूम कर महले में इन अंग्रेज अंग्रेजनों को मलेच और जानवर कह रहे थे कि साले नहाते धोते नहीं है छाड़ा फिरते हैं तो कागच से पोच कर फेक देते कहते थे कि नहीं? और उस दूबे का मकान तो बड़ा था तो क्यों आत्मा सर पे उठा लिया था जब वो एक अंग्रेज को रखना चाता था? वो तो बाल बच्चे वाला भी था बीवी भी थी उसके साथ तब महले के लड़के लड़किया खराब हो रहे थे धरम भरष्ठ हो रहा था और आ तुम यहाँ खड़े-खड़े क्या तमाशा देख रहे हो चले यहांसे खबरदर जो उस अंग्रेजन को घर में घुसने भी दिया था जीने नों देंगे हम एक बात पूछे हैं कहीं तुम है, जलन तो नहीं हो रही आंग्रेजन से हो रही है ना और क्यों नहों गी अब भी रहे गए हो किसी हुरत के काम के हमारे बाप अस्पिदाल में मरना रहे होते तो आप ही एक मरत नहीं बच्चे थे हमारे भाग में मर नहीं रहे थे हम, अपने से उमर में 15 साल बड़े रंडवे से शादी के लिए तो फिर क्यों इतना परिशान हो रही हो तुम परिशान अपने लिए नहीं, बच्चों के लिए हो रहे हैं और हम क्या अपने लिए कर रहे हैं देखिये कभी जगवा की अरत की साड़ी और अपनी देखो, अपना कान, नाग, गला, कला ही देखो क्या मैंनी चाहता है कि तुम बढ़िया बढ़िया साड़ियां पहने हो गहने पहने हो, बेटी काईदे से लिखे पढ़े अच्छे घर में उसकी शादी हो, अच्छा वर्म मिले ससुराल जाए, तो सास ताने ना मारे संस्क्रित लिखने पढ़ने का सुक तो तुमने भोगी लिया है अब क्या चाहती हो, बेटे भी घाट पर बैठे है आज तक आपने समझोता नहीं क्या तो आप ये सब क्या रोटी का चक्का जब कुछलता है ना तो सबसे पहले मुल्य सिधान्द कुछले जाते हैं सावितरी गरीबी सब कुछ रौन देती है हम अपनी जरूरते बढ़ाने के बज़ाए कम भी तो कर सकते हैं कौन हो तुम और क्या कम करोगी क्या खाओगी और क्या अपने बच्चों को खिलाओगी अपनी कौन सी जरूरते कम करोगी आज शाम को कन्य आ रहा है खाने पर निती यही कहती है कि अगर वो हमारा ध्यान रखता है तो हमें भी उसका ध्यान रखना चाहिए प्रेयो मंदो योगक्षे माद ब्रनीते यम ने नची केता से कहा नची केता जरूरी नहीं कि मन को अच्छा लगने वाला रास्ता सच का रास्ता हो इसलिए समझदार अच्छा लगने वाले सुख देने वाले रास्ते के बज़ए श्रह के रास्ते को सच के रास्ते को चुनता है एक अंग्रे जिन को घर में रखना हमें बिलकुल अच्छा नहीं लग रहा है आप उसे रख दीजे उपाद्या या दूबे के घर में वो चाहते भी रहे है बस पढ़ने आ जाए करें यहां चूतिया हैं हम हर मेंने अपनी जेब से पंदरा हजार रुपे उन्हें दिया करें पंदरा हजार रुपे जोड़ो सब एक दिन का किराया पांच सो रुपे तो तीस दिन के कितने हुए और वो मेरे हिस्से का किराया है यहां रहेगी तो किस के हुए दो सो नहीं डेट सो रुपे प्रती घंटा के हिसाब से यूशिन के भी जोड़ लो कितने हुए साड़े चाहर हजार साड़े चाहर हजार में पांचो कर्णी के निकाल दो और उसमें पंदरा हजार किराय के जोड लो तो कितने हुए? उनिस हजार और तुम चाहती हो कि हम सिर्फ चाहर हजार अपने पास रखें और पंदरा हजार उपादिया ये दूबे को दे दे हमसे बड़ा चूतिया और कोई होगा दुनिया में एक बात और जान लो जरूरी नहीं कि वो छे में नहीं रहे यदि वो खुश हो गई हमारे तुमारे विवार से तो साल डेट साल के लिए भी उठा सकती है कोठरी और वो चली भी गई तो सीजन में हजार डेट हजार रुपया भी किराय मिल सकता है हर दिन के सब से बोल रहा था कन्नी है लेकिन कोठरी है कहाँ दो ही तो कोठरी है तो फिर वो रहेगी कहाँ छट पर छट पर तो क्या आंगान और बैठक से होकर रहेगी जाएगी और छट पर है क्या जहां रहेगी तुम चिंता मत करो मैंने कन्नी से भाद कर ली है तीन महने करवांस लेंगे और महने भर में कोठरी तियार करवा लेंगे अरे कोठरी तो तियार करवा लोगे लेकिन उसके आने जाने का क्या करोगे तुम तो बड़ी जहेल ओरतो, ना चैन से जियोगी, ना रहने दोगी जाए शिर्राम अरे आओ भई कनी, आओ पालगी चाचाप, पालगी चाची अब जाए सवागिलो लड़ू चड़ाए संगट मोचा ननमाजी को और कल सुबह इटा सिमेंट बालो गिरवा दिजी और खाम शुरू करवा दिजी कोठरी का कल शाम को एडवांस दे रहा हूँ तुम्हारा ऐसान कभी नहीं खुलूगा कनी पर उसे कह देना के बहुत जलना मजाए हमने पंचांग देख लिया दिश्या मुहरत सब समझ लिया है चत पर जो कोठरी बनाएंगे उसका महर पूरप की और होगा गंगा की और तीनों तरफ खिड़कियां जहां से देखो वहां से बनारस दिखाई देख कोशी यही करेंगे कि महने भर में तैयार हो जाए कोठरी महीना साथ आठ दिन के काम के लिए महीना साथ आठ दिन में अटाच लेटरीन बातरूम के साथ कोठरी कैसे बनेगी करनी हम आपको बताते हैं देखिए इस कोठरी में तो कुछ करना नहीं है बनी बनाई है बस एक लेटरीन बातरूम अटाच कर देना यह जो बगल वाली छोटी कोठी है, उसमें न लगवा दीजिए, कौरा लगवा दीजिए, अंग्रीजी स्टाइल का कमला लगवा दीजिए, तॉलिया उल्या टांगने के लिए टॉल रोड लगवा दीजिए, शिवर लाइन तो बाहर से गई है, बस उसमें कनेट करवा अरे पाले जी, चीव जी कोई राम लला तो है नहीं, कि जहां थे वहीं रहेंगे, टस से मस नहीं होंगे, अरे वोट है रे खुमंतू देवता, अपने मन के राजा, साथ में नंदी है, कभी कैलाश पर तो कभी काशी में, हाज कोठी में है तो कल छत पर जा बैठें, आप क्य कर लेंगे उनका, अगर हम गलत हैं तो कहिए, एक अनिया, कान खोल के सुन लो हमारी बात, काशी के हर घर के बाबा है महादेव, घर के मुखिया, वो जहां जाहेंगे, वहां रहेंगे, उसके लिए तुमसे नहीं पूछेंगे, अरे चच्ची, अरे हम आप ही का भला सोच जड़ा सूची, बेट टी, मॉनिंग टी, आफ्टनून टी, इवनिंग टी, ब्रेकफास, लांच, डिनर, नजाने कितनी ज़रूरतें, अरे कितनी बार आप सीड़ी उपर निचे चड़ेंगे, अब आप यही करेंगे क्या, वो सब हम कर लेंगे, साला कुछ हम कर लेंगे, यह हमारी जिम्मेदारी है, पांडे जी, मैं कुछ कहना ने चाहता था अपनी जुबान से, लेकिन सुनी आब आप, यह आप देख रहें गंगा की और खुलने वाली खिड़की, मादलेन रोजाना 500 रुपिया इसी खिड़की का दे रही है, ना क्या आपके कोठरी के, ना ह फिर, आप ब्रामन, मैं ब्रामन, मेरा गोत्र आप से उचा ही है, सांडिल गोत्र, आप विद्वान है, वेद्शास्त्र सब पढ़ है, जरा सुची, महादेव जी के बगल के कमरे में कोई विधर्मी रहे, तो क्या उनको बरदाश होता है, अरे वो खुदी वहाँ से भाग खड़े होंगे, खेर, मेरा धरम था कि आपके भले की बात करूँ, अब आप जाने, आपका काम चाहिए, सुची, मैं आउगा कल मात लेन के साथ, शाम को, तीन महने के एडवांस के साथ, जय श्रीराम सावित्री, तुम चिंता मत करो, मैं करनी का कमिशन बढ़ा देना, सावित्री, मादलेन के लिए निम्बू की चाय बना देना, सावित्री, मादलेन के लिए पानी तो गरम कर दो, सावित्री, मादली ना रही है, पड़ा पर जाड़ू पोचा कर लो, सावित्री, मादली न क्यूशन जे उठ रही है, चाय पियेगी, मादलेन कल सारनाथ गई थी, आज राम नगर जाएंगी, लंच थोड़ा पहले करेगी मादलेन, रोज रोज वही रोटी, वही दाल, वही सबजी, वही भाद, नहीं यार सावेत्री, कभी चेज भी होना चाहिए, कुछ स्पेशल, गुड नाइट को संस्कृत में कहेंगे, श अपना अंगया जांगया खुद ही दोती है कि तुम दोती हो, भाग ऐसे बोचरी की, अला कईया, देखो नखरा, अंग्री जन को गहर में गुसने नी दोंगे, अबे धरमनाज, कहां अबे, गथे, सुवर, उल्लू के पठ्थे, ते पाणे, निकल बहार कोठरी से, जटाटवी, गलचल, प्रवाह, पावितस, तुर्मती, मैंने बहुत पर्दास किया रे, जहां तुने मुझे रखा है, वो मंदीर है या माचिस, हिमाले के उच्चायों के रहने वाला मैं, खुले आकास में, जहां साफ हवा है, ठंडी ठंडी बयार और तुने साले मुझे, यहां बिठा रखा है, जमीन पर, नाली के पास, जिसमें गूमुद बहता है, तेरी मजाल कैसे हुई मुझे टिपाटेबी में बंद करने की, दम खुटता है मेरा उस काल कोठरी में, अगर अपनी खैर चाहता है, तो ले चल मुझे अभी इसी छण छट पर, खुले आकाश में, जहां धूप है, बारिश है, सूर्य है, चंद्र है, तारे है, और नक्षत्र है, उठ और ले चल इसी छणुद बाबा, इम्मद नहीं बढ़ रही है हमारी, लोग क्या कहेंगे? तु मेरी सुनेगा आक लोगों की, देख रहा है यह तीसरी आक पाव, डड़ इसली लग रहा है कि वो एक अंग्रेजन है, तुने वेद पढ़ा, पुरान पढ़ा, सब पढ़ा, पर मुर्ख का मुर्ख ही रहे गया, मैंने प्राणियों की स्रिष्टी की है, हिंदूों की, इसायों की, मुसल्मानों की नहीं, यह तुने बनाए है, जा सम जा मोह लेखू, अबोट अले चाल, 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 पाव के पिशोरचंद शेखरेरती प्रदिक्षणम ममा पाने जी, अरे पाने जी, का ओ रहा है माराज, इट, बालू, सीमेंटी सब का है, क्या बताएं उपादिया जी, कल राज शिपची हमारे सपने में आए, गुसे में थे, कह रहे थे, यहां कोटरी में हमारा दम घुटता है, हमें जट पर खुली आकाश में लेचलो, चांग खुली हवा है, चांद है, तारे है, सुरिया है, अरे तो चमतकार हो गया पाणे जी, शिपची हमको कितने दिन से कह रहे हैं, अरे तू मनश्यों के रहने की चंता कर, मैं तो कहीं भी रह लूँगा, पर हम तो आपके डर के मारे कुछ बता नहीं रहे थे न, अब शिपची ने आपको आदेश दे दिया, चलिया हो गया फैसला, अरे तिवारी, सुकर, चतुरवेदी, अबे तू में चमतकार हो गया, अरे चमतकार, वाहे चमतकार, हर हर मादे पांड़ी जी, पांड़ी जी, गजब हो गया, मैनों से हमें शिपची कह रहा है कि चौबे, हमें किसी प्यणक निची बठाओ, यहां बहुत बू आती है, पर हम मानी नहीं रहे थे, लेकिन अब प्रायस्चित के लिए, आज ही हम अखंड हरी कितन रख रहे हैं जरूर आईएगा, आशर पांड़ी जी, आशर, दो दिन पहले ही शिपची हमें सपने में कह रहे थे, कि अबेत्य वारी हमें घाट पर कहीं कंगा के नस्दीक बिठाओ, पर हम सपने पर कैसे यकीन करते हैं, पर अब हम क्या कहें, इसलिए कल ही हम राम चरित्र मानस का अख पाट रखेंगे और शिपची को उठाएंगे, प्रसाद लेने जरूर आईएगा, जैराम जी की हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, किसी को कोई सपना नहीं आया, पर कल सुबे तक पूरा 80 सपना देख चुका होगा, जाएए, रोके उन्हे, व पाने जी, अब यह चलो, अरे पाने जी, आपने पंचांग देखा क्या, कल सौभाग ये योग है, हम तो सोच रहे हैं कली गाजे बाजे के साथ, शिव जी को चौराहे पर बैठा देंगे, आपने कौन सा महरुत निकाला है, अब बात क्या है, हुआरे शिव जी हटाते है टूट गए, ए भाई, क्या कर रहे हो या, जाओ जाके अपना काम करो न, हाँ, अरे पाने जी, आप दुखी हो रहे हैं, खुशियां मनाईए खुशियां, शिव जी कृपा कर रहे हैं आप पर, वे स्वैम आपके घर से जा रहे हैं, आप तो गाजे बाजे के साथ उन्हें भेजने की तयारी करिये, और मित्रों को बलाईए, फिर भंडारा करिये, उत्सव मनाईए, और चड़ाईए फिर एक कोटरी उपर मना करके रहे हैं, तो पात है जी, हम कोई उत्सव नहीं मनाएंगे, कोई भंडारा नहीं करेंगे, जाए आप हाजे, जाए आप हाजे, पांडे जी, पांडे जी, पांडे जी, पांडे जी, पांडे जी, चलिए, धर्म संसत बैठी है, सभी को बुलाया है, अरहे, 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 बाई तिवारी, तिवारी, क्या बात हो पाध्या, अरे जल्दी चलो, वहाँ धर्म संसत बैठ रही है, जो धर्म नात्पणवा पलट गया ना, तो मौका गया हाथ से, समझो के नहीं, चलो, समझो के इट से इट बजा देंगे, पर एक भी मूर्ती खे सकने नहीं देंगे, हम कैसे मालने शिवजी सपने में आए, अरे ये क्या बात हुई, शिवजी सपने में क्यों नहीं आ सकते, क्या सबू थे आपके पास, कि शिवजी ने सपने में आदेश गिया, अरे अब सपने का सार्टिपिकेट कोई कहां से लाए, ये तो वही बात हुई, कि रामलला के जन का सार्टिपिकेट लाओ, क्यों दिवारी, असी को आयोध्या बनाना चाहते हैं आप लोग, और बनाना ही चाहते हैं तो सुनिए आप लोग, क्या था काशी, महाशम्शान, आरे आप लोग, पाड़े जी को भी कुछ बोलने देंगे कि नए, आप क्या कहना चाहते हैं, बच्पन से हमने यही सुना है, कि वह कंकं में बसा है, अब उसके कंकं में बसने का सर्टिपिकेट हम कहां से लाए, बताए, वह हवा में है, आग में है, पानी में है, अब आग में पानी में होने का सर्टिपिकेट कहां से लाए, बाई है, बाते न बनाएए पानी जी, और सीधी तरह जवाब दीजे, आपकी हिम्मत कैसे हुए शिव जी को उठाने की, खबरदार अगर किसी ने पानी जी के खिलाफ एक शब भी कहा तो, हाँ, अरे हर दिन, खाट पर, रोज, सुबह, सैकडो, लोग, महादेव की मूर्ती बनाते हैं, गंगा की माटी से, पार्थिव महादेव, उसकी पूजा करते हैं, उसके बाद, उसको गंगा जी में बहा देते हैं, उससे किसी नाज तक सार्टिपिकेट मांगा है, क्या, आए, अरे ये हमरे और शिव जी पूरे ब्रह्मान में जो कुछ है वो शिवी तो है, अब कौन भुज़डी का उसका प्रह्मान पत्र ले कि आएगा, हर हर महादेव, हर महादेव, हर महादे, हर महादेव हाई हाण ओाण हाण हाद हाण इक रट आ पी लगलाम मैं आ आ रहा टे आ आ जा आ झर आरना आ खारना खारना मैं आ अ आ आ आगारे न आ आ आ आ आ आ आ आ करे तॉक diesem हपश् dedicate थे का साथ पस्टना कर फीड Михेज मेरे हाथ आसी गाट के पास क्वाल दो साथ वैंड को भ यन था कर दो अट झस्टना और प्रसाद के लिए असी मोहलावासी साप परिवार अमंत्रित है आईए आईए जरूर आईए जाए श्रीण राधे शाम देख रहे हो असी के पंडों का पाखंड अब बताओ इन पंडे पुरोहुतों का पुटला कौन जलाएगा हम जलाएंगे और उनकी अर्थी भी निकालेंगे पर आप खुशिया मनाईएगा क्योंकि आज असी ढए गया जो किसी से नहीं हारा वो अज जिन्दगी से हार गया अरे भोश्री के एस पी मुश्राप अज असी का कासी की आत्मा का अपरेल हो गया अब कौन सी फ्रोती दे उसे चुड़ाओगे दुनिया के बाजार में ख़ड़ा तुमारा असी बिक रहा है खुशिया मनाओ है पपो है सबको हमारी तरब से असी की तेरही की चाय पिलाओ का अनका लीच अवड़ प्रोती तेरही की चाहा है असी का अवड़ागे है आप का अवड़ागे वे असी की तेरही तेरहा है आत्मा का वे उसे प्रोती है कि अ कि अ कि अ कि अ कर दो थो है पादी जी पूबक किशितम किमना करूती पापप हो का आदमी क्या पाप नहीं करता यही पढ़ाया हमने और चार दिन अपने डर से नहीं लड़ पाए हम ते हमसे क्या हो गया सावित्री जो आदर सदियों तक हमलों से हथे आरह से बदली हवाओं से नहीं हारे वो आज छोटी-छोटी जरूरोत उसे लालच से चंद रुपयों से हार रहे हैं यह क्या हो रहा है हम अपने ही मंदिर अपने ही मस्जद अपने हादों से तोड़ रहे हैं हमने अपने ही बाबा को अपने घर से लिकालती हैं जैसे एक आशी में अपने बुड़े माबाप को छोड़कर भाग जाता है जैसे हमने अपने बाबा से दुक्का किया यह हम कहां से कहां आगे जामत्री यह हम कहां से कहां आगे एक बात कहे हमने कभी कुछ पाने के लिए रामचरित मानस का पाट नहीं किया हमें तो मानस में जिंदगी से लड़ने की ताकत मिलती है इसलिए हम उसे बार-बार पढ़ते हैं हमने कभी रामचरित से प्रात्न नहीं की कि दुखों से मुसीबतों से हमारी रख्चा करने पर हां हमने हमेशा उनसे यह कहा कि दुखों से मुसीबतों से लड़ने की हमेश अक्ति देना देखना पांडीजी, हमें संकत से भी लाड़ेंगे आप एंबंपगेria this one पांबहेजी पांबहेजainen झाल पांबहे!! झाल जए hablar झाल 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 प्रॉडर्ट व्रॉडर्ट यह शाल श्वधिरी देखों के लाएं जिन्दगी अपना रास्ता थून ही लेती है पांडे जी थोड़ा चंदन मिलेगा जितना चही ले लो भई सब महादेव का है पांडे जी और बहरूपिया अब साथी सावित्री और मादले नब सक्खिया मादले अब पांडे परिवार का हिसा है कन्नी गुरू अस्ती को अमेरिका बनाने में देश के बड़े बड़े गुरूपों का साथ दे रहा है जिन के लिए देश और विश्व बाजार है और लोग तंस्यों बाबा का योगा श्रम और योगा चैनल चल रहा है बदल रहे मुल्यों के इस दौर में पांडे परिवार जो सच है, शिव है, सुन्दर है उसे बचाए रखने की दिपोशिश में नानारत नबे भूशितम रिगमदा मोदम कितम चंदनम कर रहे मुल्णी मुल्ड़ चैनारत नबेड़ा रिज तर Лίएप अई बदल री में वोगश्च बज़वार शिवार झाल थर बाल भी मोश्श का भी मॊशित्ट बाल कर दो दो चैन realize झाल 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 झाल